बट यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, ठीक है। वेलकम है गाइस आप सभी का आपके अपने चैनल techpoke पे। एक तरफ है fitshot की क्रिस्टल, एक तरफ है Fireboltt की ही जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है Stardust. बहुत सारे लोग लेना चाहते हैं इसको। तो देखते हैं यहाँ पे दोनों में से बेटर कौन सी वॉच है। ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे रेस टू वेक भी काम करता है, इसमें भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलती है आपको, बट ये एलसीडी डिस्प्ले के साथ आती है और यहाँ पे ये एमोलेड डिस्प्ले के साथ आती है। और ये आपको मिल जाती है 2899 रुपये के प्राइस ब्रैकेट में ऑन ऑफर। वैसे अभी जो इसका इसका जो प्राइस चल रहा है वो आ, हो सकता है 3499 या चार हज़ार रुपये भी हो सकता है, बट आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। फिलहाल इसमें भी क्राउन रोटेटिंग मिल जाता है, ठीक है, इस तरीके से, और इसमें भी क्राउन रोटेटिंग मिल जाता है, ठीक है, इस तरीके से। तो ज़्यादा यहाँ पे फ्लूइड इसका है Stardust का, ठीक है। Stardust में डिस्प्ले बड़ी मिलती है, काफ़ी बड़ी मिलती है as compare to this one, ठीक है। ये है fitshot की crystal. fitshot की क्रिस्टल में आपको डिस्प्ले मिलती है 1.78 इंचेस की और Stardust में मिल जाती है 1.95 इंचेस की डिस्प्ले। तो काफ़ी बड़ा डिफरेंस है। और ये सिमेट्रिकल बेजल्स के साथ आती है और यहाँ पे आपको नीचे की साइड चेन थोड़ी सी मोटी मिल जाती है। तो लुक और फील आप देख लो, यहाँ पे प्रीमियम बिल्ड तो है ही दोनों का ही। स्लिम मिलती है आपको last to medium to thin wrist के लिए परफेक्ट है, और ये भी आपकी last to medium to thin wrist के लिए Stardust परफेक्ट है, ठीक है। स्ट्रैप साइज 22 mm दोनों में ही चेंज कर सकते हो, इंटरचेंज कर सकते हो इन दोनों का ही आप चाहो तो। यहाँ पे भी 22 mm है, इसमें भी 22 mm है। यहाँ पे पीछे की साइड सेंसर मिल जाते हैं डेडिकेटेड दोनों में ही आपको इस तरीके से। और यहाँ पे आपको रेड और ग्रीन एक्शन का सेंसर मिलता है, यहाँ पे आपको ग्रीन एक्शन का ही सेंसर मिलता है। और साथ में यहाँ पे एल्यूमिनियम केसिंग है, इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी दी गई है। इसमें आपको फिनिशिंग थोड़ी सी आ, मिल सकती है अलग, मतलब अलग क्या मतलब उतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं लगी अगर मैं Fireboltt की Stardust के अगर मैं डायरेक्टली कंपेयर करूँ तो, ठीक है। तो गाइज़ अब इसको हम एक चीज़ काम करते हैं, एक काम करते हैं बेसिकली यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करना चाहता हूँ। अब से हम चेक भी करा करेंगे कितना वेट है कितना नहीं है, ठीक है, वॉचेस का। तो यहाँ पे चेक कर लेते हैं ये वाली वॉच कितनी हैवी है, 46 ग्राम्स की है। तो इससे ऐसे करते हैं, इससे पता चलेगा 48 ग्राम्स की है एग्जैक्टली, ठीक है। तो ज़्यादा हैवी नहीं है, इसको आप पहन के सो भी सकते हो। और यहाँ पे Fireboltt की आती है Stardust, ओके ऑलमोस्ट 10 ग्राम ज़्यादा है, तो ये थोड़ी सी हैवी भी मिलती है आपको, ठीक है। तो ये डिफरेंस मिलता है दोनों में ही आपको। अगेन गाइज यहाँ पे कह सकते हो कॉम्पैक्ट लुक आपको Stardust का मिलता है as compare to this one. ये स्लिम जरूर है बट कॉम्पैक्ट नहीं होते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और अगर आप चैनल पे आ गए हो, इस तरीके के कंपैरिजन को एंजॉय करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन कॉल कर दो। साथ में हमारे techpoke चैनल को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम अमेजिंग डील डालते रहते हैं। वैसे low price लिंक आपको बेस्ट प्रोडक्ट पे मिलती रहती है, ठीक है। ऊपर की साइड से स्वाइप करते हैं, आपको नोटिफिकेशन एक्सेस मिल जाता है, ठीक है, यहाँ पे। और यहाँ पे टॉर्च लाइट का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल्स इसमें ज़्यादा मिलते हैं, बेटर मिलते हैं, बट अगेन इसमें ब्राइटनेस लेवल्स तो बेटर नहीं है। और इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको वन सेकेंड, हाँ, यहाँ पे और भी चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे कि इसी में आपको सारी सारी चीज़ें मिल जाती है, जैसे कि मेन्यू स्टाइल चेंज करना हो आपको या स्पोर्ट्स मोड पे जाना हो, सब कुछ यहीं पर ही अवेलेबल है, ठीक है। और साथ में बैटरी परसेंटेज शो करता है, मतलब मतलब बैटरी कितनी है आपकी शो करता है। यहाँ पे आपका मेन्यू यूआई मिल जाता है, डबल टैप करके मेन्यू भी चेंज कर सकते हो आप इसमें। तो ये इसमें कन्वीनियंट है, इसमें डबल टैप करके मेन्यू चेंज नहीं होता। यहाँ पे थ्री इंटू मेन्यू मिलते हैं, यहाँ पे आपको छः सात तक मिल जाते हैं मेन्यू व्यू। तो ये इसमें कमाल का फीचर है, मतलब Stardust में ये मेरे को काफ़ी बेटर लगा, ठीक है। और बात करें यहाँ पे सेटिंग की, तो सेटिंग पे चलते हैं। यहाँ पे सेटिंग कहाँ गई, ये रही। और इसमें स्टाइल, यहाँ पे स्टाइल मतलब यूआई चेंज कर सकते हो। और लैंग्वेज यहाँ पे हिंदी सपोर्ट नहीं करता। इसमें आपको रेस टू वेक मिल जाता है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन तो है ही है। यहाँ पे देख सकते हो दो इंटू ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आपका डिमिंग में जाते हो तो यहाँ पे आप ब्राइटनेस लेवल्स बढ़ा सकते हो और साथ ही में यहाँ पे आपको स्क्रीन टाइम यहाँ पे ऑलवेज ब्राइट पे भी रख सकते हो आप इसको, ठीक है। ऑलवेज ब्राइट पे ये वॉच आपकी पाँच छः घंटे चलेगी, ध्यान रखना है आपको, ठीक है, क्योंकि इसमें ऑलवेज ऑन का ऑप्शन नहीं है, बट अलग से कंपनी ने ऐड कर रखा है वो अच्छी बात है। बट अगेन अगर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन करते हो ज़्यादा इसमें तो L C D T F T display तो इसमें कम चलेगी battery as compare to this one. ये आपकी डेढ़ दिन तक निकाल जाती है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे दो दिन तक चल जाती है। वैसे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पर कॉलिंग वॉलिंग इसमें कर रहे हो तो डेढ़ दिन तक चल पाएगी, ठीक है। और इसी के साथ साथ स्क्रीन टाइम यहाँ पे आप आ, मैंने बता दिया वैसे तो। नोटिफिकेशन एक्सेस, वाइब्रेशन यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। रिंगटोन सेट, ये इसमें कमाल का फीचर है जो आपको इसमें मिलता है। अगेन रिंगटोन बट इसमें सेट नहीं कर सकते, कौन सी रिंगटोन लगानी है वो ऑप्शन नहीं मिलता, बट अगेन आपको यहाँ पे ये ऑप्शन मिल जाता है। बट अगेन इसमें आप रिंगटोन सेट कर सकते हो। और आई वॉच वाला पूरा मतलब कॉपी कर रखा है यहाँ पे। अलार्म रिंगटोन भी, नोटिफिकेशन रिंगटोन, तो सारी की सारी रिंगटोन आप चूज़ कर सकते हो, कौन सी लगानी कौन सी नहीं। नो डिस्टर्ब मोड मिल जाता है यहाँ पे। रिस्ट टू वेक का ऑप्शन देखने को मिलता है। पिन लॉक, यहाँ पे स्क्रीन लॉक का ऑप्शन मिलता है, इसमें भी स्क्रीन लॉक का ऑप्शन मिल जाता है। साथ में टाइम सेटिंग है, बेड साइड लैम्प की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, ऑन कर सकते हो इसको। और कनेक्ट योर फ़ोन का ऑप्शन मिलता है, पावर सेविंग मोड मिल जाता है, अबाउट है, फैक्ट्री रीसेट। यहाँ पे अगर हम बात करें थोड़ा सा यूनिक चीज़ मिलती है इसमें आपको मैं बताता हूँ, ब्राउन बटन, इसको आप प्रोग्राम कर सकते हो, बट इसमें आप Stardust में प्रोग्राम नहीं कर सकते, तो ये थोड़ा सा फ्लॉ है Stardust में। Activity, phone, okay okay okay, हम कहाँ पे आ गए यहाँ पे? हाँ, डिवाइस इंफॉर्मेशन है, क्यूआर कोड है, ब्लूटूथ स्विच, यहाँ पे ऑडियो प्रोफाइल ऑन ऑफ करनी है तो आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये है दोनों में ही अच्छी बात है। यहाँ पे सिंगल ब्लूटूथ चिप का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे बहुत सारे लोग डाउट कर रहे थे, यहाँ पे डबल ब्लूटूथ चिप का ऑप्शन मिलता है, सिंगल ब्लूटूथ चिप का ऑप्शन नहीं है Stardust में, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और ऑडियो प्रोफाइल आपकी अगर ऑफ कर दोगे तो तब भी कॉल लगेगी, ये भी इसमें अच्छी बात है। राइट साइड में स्वाइप करते हैं शॉर्टकट्स मिल जाते हैं दोनों ही वॉचेज में इस तरीके से। और लेफ्ट साइड में स्वाइप करते हैं स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ऊपर की साइड से नोटिफिकेशन, नीचे की साइड से मैसेज नोटिफिकेशन मिल जाते हैं, ठीक है। अब गाइस मेन चीज़ें हैं जो चेक करते हैं, यहाँ पे बटन टैप करके मेन्यू खुल जाता है। अब गाइस यहाँ पे हम मेन्यू की बात करें तो यहाँ पे मेन्यू स्टार्ट हो जाता है इधर की साइड से। एक्टिविटी जो आपने परफॉर्म की शो करता है, यहाँ पे आपको सीधे स्पोर्ट्स मोड मिल जाता है। तो स्पोर्ट्स मोड सबसे पहले चेक कर लेते हैं, एक्यूरेसी किसमें बेटर मिलती है किसमें नहीं मिलती है आपको, ठीक है। यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड पे चलते हैं, यहाँ पे वर्कआउट्स पे चलते हैं, यहाँ पे स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, साइकिलिंग, वॉकिंग, ये रहा, इसमें रनिंग है, इंडोर आउटडोर वॉकिंग। तो देखते हैं यहाँ पे किस तरीके से कैसे शो करता है। फिफ्टी स्टेप चलते हैं। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो, वन सेकेंड, यहाँ पे हम चेक करते हैं 112 स्टेप्स दिखा रहा है। तो गाइज बहुत ज़्यादा इसमें एक्यूरेसी डाउन दिख रही है, यहाँ पे 64 दिखा रहा है, मैंने 50 स्टेप्स चले हैं एग्जैक्टली, ठीक है। अब गाइज इसको स्टॉप करते हैं यहाँ पे दोनों ही में, ठीक है। वन सेकेंड यार, ये हो क्यों नहीं रहा है।
दाल बनाने जा रही हूँ।
और उसी के साथ साथ यहाँ पे हार्ट रेट मिल जाता है, heart rate over to air check कर लेते हैं। यहाँ पे एयर, एयर पे तो नहीं बताती कोई भी वॉच, यहाँ पे Fireboltt की मैक्सिमम वॉचेस नहीं बताती हैं। ओवर टू द सरफेस पे हम अभी करेंगे, ठीक है। एक्टिविटी ट्रैकिंग है, फ़ोन का ऑप्शन मिल जाता है, S P level monitor का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। यहाँ पे ग्रीन एक्सर का सेंसर चल रहा है, देख सकते हो यहाँ पे, बट यहाँ पे नहीं बता रहा है ओवर टू द एयर यहाँ पे, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे heart rate over to the surface check कर लेते हैं। यहाँ पे तो फिलहाल इसमें भी नहीं बताया है, देख सकते हो। ओके, यहाँ पे ये लगा रखा है मैंने, तो गाइस अब चेक करते हैं। तो गाइस यहाँ पे ओवर टू द सरफेस भी नहीं बता रही है, ये अच्छी बात है fitshot की क्रिस्टल में। और ब्रीथ रिलैक्स का मोड है, स्ट्रेस मॉनिटर मिल जाता है, गेम्स मिल जाते हैं आपको दो इंटू, और साथ ही में यहाँ पे इसमें तो ई सी जी मॉनिटर ऑन हो गया है, और blood oxygen saturation level check करते हैं जब तक। और यहाँ पे इमोशन टेस्ट का ऑप्शन मिलता है, और म्यूजिक कंट्रोल है, स्लीप है, alarm in the watch itself आप लगा सकते हो। अलार्म पे आपका वॉच पे रिंग बजती है, फाइंड माई फ़ोन, मोर पे जाते हो, टॉर्च लाइट, कैलकुलेटर मिल जाता है, वर्ल्ड क्लॉक, स्टॉप वॉच, पर इसमें कैलेंडर नहीं मिलता है, सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे भी ओवर टू द सरफेस नहीं बता रही है, बट इसमें है कि सिंगल ब्लूटूथ चिप का ऑप्शन मिलता है, म-, अ, मतलब सिंगल सेंसर लगा हुआ है, डबल सेंसर नहीं है इसके अंदर, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। मेन्यू कहाँ से खुलता था, इससे खुलता था आई गेस, है ना। अब यहाँ पे आपको इसमें भी जब अलार्म लगाते हो तो रिंग बजती है, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। फ़ोन का ऑप्शन मिलता है, वॉइस असिस्टेंट है, अलार्म है, alarm in the watch itself लगा सकते हो, कैलकुलेटर का ऑप्शन मिल जाता है, और यहाँ पे receipt code, flash light, theme, message, games भी इसमें मिल जाते हैं, और गेम्स आप डाल सकते हो अपने फ़ोन से, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो गाइज़ अब एक काम करते हैं, कॉलिंग फीचर चेक करते हैं किसमें लाउडनेस बेटर मिलती है, ठीक है। यहाँ पे मैं डायल करता हूँ नंबर को एक बार। ओके, अभी कनेक्टेड नहीं है, इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। तो गाइज़ हमने कॉल मिला लिया क्रिस्टल से, लाउडनेस ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं कहूँगा मैं, यहाँ पे ज़्यादा नहीं है, ठीक है।
आपकी रिचार्ज प्लान समाप्त हो गई है।
अब Fireboltt में मैं सुनाता हूँ आपको लाउडनेस।
आप इंटरनेट, आउटगोइंग कॉल और एसएमएस का उपयोग नहीं कर पाएंगे। हमारे पास आपके
यहाँ पे ट्रांसफ़र करने का ऑप्शन भी नहीं मिलता, ट्रांसफ़र करने का ऑप्शन चाहिए तो आपको एम्ब्रेन की वाइज ग्लेज लेनी पड़ेगी। यहाँ पे ये Fireboltt की, देखते हैं लाउडनेस कैसी मिलती है।
की जानकारी
ओके, डायल कर लेते हैं पहले।
एसएमएस में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें। कृपया नमस्कार।
काफ़ी क्लियर है, लाउड भी है। तो यहाँ पे Fireboltt की जीत चुकी है, ठीक है। वॉइस असिस्टेंट, वॉइस असिस्टेंट भी दोनों में अच्छी तरीके से काम करता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब एक काम करते हैं, और द हैंड्स पहनते हैं और ऑक्सीमीटर के साथ एक्यूरेसी टेस्ट कर लेते हैं। फाइनल वर्डिक्ट में आपको दे दूंगा, ठीक है, दोनों ही वॉचेस में। तो गाइस दोनों ही वॉचेस को पहन लिया, कमाल की लग रही है मतलब दोनों ही वॉचेस। ये last medium to thin wrist के लिए, लास्ट मीडियम टू थिन तीनों रिस्ट के लिए चल जाती है, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। और एक का प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, एक का प्राइस कम है, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीमीटर मैंने ऑन कर लिया और यहाँ पे भी हम हार्ट रेट चेक करते हैं, ये रहा। दोनों में एज अ शटर स्पीकर आप यूज़ कर सकते हो, मतलब आप सॉन्ग सुन सकते हो वॉच में बट स्टोर नहीं कर सकते। यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है, नाइन्टी नाइन एस पी दिखा रहा है, एटी फाइव हमारा हार्ट रेट दिखा रहा है, ठीक है, एटी थ्री हो चुका है। यहाँ पे अभी स्कैन हो रहा है, एटी थ्री और ninety eight S P O two okay close to accurate दिखा रहा है यहाँ पे fitshot crystal में, और Fireboltt की वॉच में तो कम दिखा रहा है डेफिनेटली। यहाँ पे Fireboltt की Stardust में इतना दिखा रहा है, एटी टू है इसमें, इसमें सेवेंटी एट है। तो गाइज ऑलमोस्ट मतलब सिमिलर ही दिखा रहे हैं दोनों में ही। और S P two level monitor मैं स्कैन नहीं करूँगा, ठीक है, वो मैं रिकमेंड नहीं करता, वैसे भी आप वॉच से चेक करें, वो बस फॉर्मेलिटी रह जाती है, but heart rate maximum watches में सही बताता है। यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ आप सभी को, देखो गाइस सिंपल सी बात है, ज़्यादा value for money fitshot की क्रिस्टल ही है, क्योंकि सिंगल ब्लूटूथ चिप के साथ मिलता है आपको, मतलब इसमें जो फंक्शन है, ठीक है। दूसरा कॉम्पैक्ट है, ठीक है, कॉम्पैक्ट नहीं स्लिम बोलूँगा मैं, ठीक है, थोड़ा सा। और ये वॉच आपको अट्ठाईस सौ रुपये तक की मिल जाती है, तो बहुत ही ज़्यादा value for money बन जाती है, क्योंकि अट्ठाईस सौ से कम में गई नहीं है। बिग बिलियन डे पे भी अट्ठाईस सौ में गई थी, ठीक है। मैंने कार्ड वार्ड का ऑफर ऑफर लगा के लिया था इसको, तो सत्ताईस सौ में पड़ गई थी। बट ये Stardust जो है आपकी मिल जाती है, कितने मिलती है ये आपको पड़ती है अराउंड पैंतीस सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में मिल जाती है। बट अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे आप चेक कर लेना, आएगी तो मैं लिंक दे दूंगा वैसे, और फ्लिपकार्ट अमेजोन की लिंक होगी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेकआउट कर लीजिएगा, होगी तो मैं दे दूंगा आपको, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। गाइस देखो यहाँ पे रेस टू वेक भी काम करता है अच्छे तरीके से दोनों ही वॉचेज़ में, और यहाँ पे कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा मिलती है जिसकी एज अ वीडियो को भी एज अ वॉच फेस लगा सकते हो। यस आपने सही सुना, एप्लीकेशन के थ्रू, मतलब as a G I F convert हो जाती है वो, उसके बाद आप लगा सकते हो। उसी के साथ साथ पांच पिक्स को रख सकते हो यहाँ पे वॉच फेस, तो ये इसमें कमाल का फीचर है जो कि आपको fitshot नहीं देती है, ठीक है। fitshot की बटन कस्टमाइजेबल है, ये भी अच्छी बात है, इसमें आपको बटन कस्टमाइजेबल नहीं मिलती, बट यहाँ पे क्राउन की फ्लूडिटी बहुत बेटर मिलती है इसकी, ठीक है, तो ये ज़्यादा फ्लूइड मिलता है इससे कंपेरिजन में, ठीक है। और Fireboltt नोन ब्रांड है, ऑब्वियसली बात है। fitshot थोड़ा सा अभी आया है स्मार्ट वॉच के गेम में, तो यहाँ पे मेरा वोट वैसे जाएगा Fireboltt की जो Stardust है उसको। बट अगेन अगर मैं यहाँ पे जैसे कि कन्वीनियंस को देखूँ यहाँ पे, जैसे कि सिंगल ब्लूटूथ चिप में बैटरी ज़्यादा चलती है, एमोलेड डिस्प्ले भी मिलती है आपको, ये मैंने पॉइंट नहीं कवर किया, AMOLED display single Bluetooth chip में, तो यहाँ पे स्ट्रेट अवे विनर है हमारी fitshot की क्रिस्टल। तो फाइनल वर्डिक्ट में यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा बजट ब्रैकेट में fitshot की क्रिस्टल खासकर बहुत ही बेटर है, बट अगेन आपको बड़ी डिस्प्ले वाली वॉच चाहिए तो यहाँ पे Fireboltt की Stardust आगे निकल जाती है वन पॉइंट नाइन फाइव इंचेस की डिस्प्ले के साथ ही वॉच, ठीक है। Last to medium to thin के लिए दोनों ही वॉचेस परफेक्ट हैं। तो गाइस ये था एक डीप डाउन कंपैरिजन। अगर आपका क्वेरी इन दोनों वॉचेस के रिगार्डिंग कुछ भी रहता हो तो जरूर आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लो गाइस, बेल आइकन को ऑल कर दो। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.